क्रिकेटर mohammed shami पर उनकी पत्नी हसीन ने नए आरोप लगाए। रविवार को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि अगर मुझे बीएमडब्ल्यू कार से शमी का मोबाइल नहीं मिलता तो अब तक वो उन्हें तलाक दे चुका होता। hasin jahan के मुताबिक शमी के उसी मोबाइल में उसके खिलाफ सारे सबूत हैं, लेकिन अब वो मेरे पास है। यही वजह है कि उसने मुझे तलाक नहीं दिया। हसीन बोली, हद पार कर दी थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हसीन ने बताया, तेईस तारीख को मुझे बीएमडब्ल्यू कार में शमी का मोबाइल मिला था। इसके बाद ही उसका बर्ताव अचानक बदल गया। वो मुझसे अच्छा व्यवहार करने लगा। आप है रिक्त स्थान सपाचय। हसीन ने कहा, शमी डर की वजह से अच्छा बर्ताव कर रहा था। होली की पार्टी भी इसके बाद ही हुई थी। आप है। शमी ने गुनाह किया, मुझ पर अत्याचार किया और अब मामला काफी आगे बढ़ चुका है। ऐसे में समझ नहीं आता कि सुलह कैसे होगी। आप है। मैंने अपने रिश्ते को बचाने के लिए उसे काफी समझाया। वो वापस आने की कोशिश करे तो अब भी मैं इस बारे में सोच सकती हूँ। आप है रिक्त स्थान सपाचय। मैंने सभी सवालों का जवाब दिया, शमी ने किसी बात का जवाब नहीं दिया। अब जांच के बाद ही सच सामने आएगा। आप है। मेरी हर कोशिश हुई खराब। hasin jahan ने कहा, मैंने रिश्ता बनाए रखने की पूरी कोशिश की, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। शमी का पूरा परिवार दुश्मन बन चुका है। मैंने कभी सुलह की बात नहीं की। आप है। दो साल से सब कुछ सह रही हूँ, पर अब हालात हद पार कर चुके हैं। अपनी बेटी के भविष्य को लेकर चिंता हो रही है। आप है। शमी मुझे तलाक का नोटिस भिजवाने वाला था, लेकिन मेरे पास मोबाइल होने की वजह से वो ऐसा नहीं कर सका। आप है। हसीन ने कहा, वो शमी खुद को आरोपों से बचाने के लिए सब कुछ कर रहा है। मैंने मीडिया को सभी सबूत सौंप दिए हैं, लेकिन फिर भी मीडिया मामले में पड़ताल क्यों नहीं कर रहा है। अभी तक मैं मामले को सोशल मीडिया पर लेकर आई हूँ। आप है।